मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के चौंसठवें राष्ट्रीय अधिवेशन में देश भर से आए हुए सभी प्रतिनिधियों एवं गणमान्य अतिथियों का द्वारका तथा सोमनाथ की पुण्यभूमि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एवं लौह पुरुष सरदार पटेल की जन्मभूमि नर्मदा को अपने प्राकृतिक सौंदर्य में समेटे हुए gujarat के कर्णावती शहर में साबरमती के तट पर बसे डॉक्टर विक्रम साराभाई नगर में आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं। अब मैं उद्घाटन के संचालन हेतु ABVP gujarat प्रांत के प्रांत अध्यक्ष डॉक्टर रवि सिंह झाला जी को आमंत्रित करता हूं।
नमस्कार। માનનીય મેયરશ્રીને વિનંતી કે મંચ પર આવે। भारत माता की वंदे वंदे वंदे। અખિલ ભારતીય વિધાર્થી પરિષદ के ये 64वें राष्ट्रीय अधिवेशन जो कि साबरमती तट पे 27, 28, 29, 30 दिसंबर 2018 आज से शुरू होने जा रहा है, उसका उद्घाटन समारंभ में हम सब उपस्थित हैं।
अधिवेशन उद्घाटन में मंच पे उपस्थित पद्मश्री एस किरण कुमार जी, माननीय मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री महोदय श्री विजय भाई रूपाणी साहब, राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुबैया जी, राष्ट्रीय महामंत्री श्री आशीष जी चौहान, राष्ट्रीय media संयोजक श्री मोनिका चौधरी, माननीय सुरेंद्र काका पटेल, मेयर श्री अहमदाबाद, प्रदेश मंत्री श्री निखिल भाई मेटिया जी, स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष श्री परिंदु भाई भगत, स्वागत समिति महामंत्री श्री प्रदीप सिंह वाघेला और मंच के सामने उपस्थित महानुभाव, जिसमें स्वागत समिति, अधिवेशन की स्वागत समिति और इस अधिवेशन के में उपस्थित सर्व महानुभाव, स्वागत समिति के सदस्य, निमंत्रित अतिथिगण और साबर, साबरमती रिवर फ्रंट पे, साबरमती तट पर हमारी gujarat की सुंदरता में महक भरने आए हर एक प्रांत से और खासकर नेपाल से भी प्रतिनिधि प्राध्यापक, छात्रा, छात्र और परिवार के स्वजनों, अधिका अधिवेशन के उद्घाटन कार्यक्रम में आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिवादन है। हमारे बीच विराजमान महानुभाव जो मंचस्थ हैं, उनका परिचय ही देने के लिए मैं आगे बढ़ रहा हूं और इसका मुझे गर्व हो रहा है। तो सबसे पहले हमारे उद्घाटन समारोह के उद्घाटक श्री माननीय पद्मश्री एस एस किरण कुमार जी, आप मूलतः कर्नाटक के रहने वाले हैं। 1975 में इसरो के अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र से अपने कैरियर की आपने शुरुआत की। बाद में आप इस केंद्र के एसोसिएट डायरेक्टर और 2012 में अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र के निर्देशक बने। आपने एयरबॉर्न के लिए इलेक्ट्रो आर्टिकल इमेजिंग स्पेक्ट्रो और भारत के मार्स एवेस्ट अंतरिक्ष यान के मार्स उपकरणों के लिए मीथेन सेंसर के निर्माण में महत्वपूर्ण योग, योग दिया है। आपने मंगल ग्रह की ओर भेजे गए मार्स आविष्कार अंतरिक्ष यान के साथ-साथ मंगल के कक्ष में स्थापित करने में सफलतापूर्व रणनीति बनाई और अब मार्स आविष्कार को छोड़ा गया था, उसको 104 सैटेलाइट छोड़े गए थे। उनमें, उनमें से मून मिशन चंद्रयान 1 का आपके द्वारा सफलतापूर्वक निरीक्षण हुआ है।
आपने भूमि, महासागर, वातावरण और ग्रह से जुड़े अध्ययनों में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आप अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन, पृथ्वी निगरानी उपग्रह समिति और नागरिक अंतरिक्ष सहयोग पर भारत अमेरिका संयुक्त कार्यकारी समूह की अंतर्राष्ट्रीय मंच में इसरो का प्रतिनिधित्व किया है। वर्तमान में आप अंतरिक्ष अनुसंधान के सदस्य हैं और हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि 2003 में जब gujarat में राष्ट्र अधिवेशन हुआ, उस, उस समय के डायरेक्टर कस्तूरनंदन इसरो के चेयरमैन थे, तब उनका मार्गदर्शन कार्यकर्ता को प्राप्त हुआ है। और ये सुयोग है कि आज हमारे लिए फिर से आप उद्घाटक के रूप में उपस्थित हैं। श्री एस एस किरण कुमार जी हमारा मार्गदर्शन करेंगे आज। माननीय श्री विजय भाई रूपाणी, आप मूलतः राजकोट gujarat से हैं। आप बाल्यकाल से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हैं। छात्र जीवन से ही आप अखिल भारतीय विधार्थी परिषद के संपर्क में हैं। विद्यार्थी काल में अभाविप से आपने छात्र चुनाव में छात्र संगठन महासचिव रूप में विजयी हुए। आपने संगठनात्मक रूप में बहुत आंदोलनों के शीर्ष नेतृत्व किए और आपको आपात, आपातकाल के दौरान मीसा की तरह कारावास भी भोगना पड़ा। आप राजनीतिक क्षेत्र में सक्रिय होने के पश्चात आपने भारतीय जनता पार्टी में विभिन्न दायित्व का निर्वहन किया है। आपने पूर्व में राजकोट महापौर, विधायक एवं राज्यसभा सांसद जैसे दायित्व का निर्वहन किया है एवं आप वर्तमान में gujarat प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। आपकी सरल, सरलता और उत्तमक्रिय कार्यशैली आपके शीर्ष नेतृत्व में gujarat में स्टैंड अप एंटरप्रेन्योरशिप के लिए अग्रिम कार्य किया है। माननीय विजय भाई, एक दिन पहले ही एक साल दूसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में खत्म किया है और इस एक साल में अनेक कार्य योजना लेके आए हैं। स्वागत है विजय भाई। डॉक्टर एस सुबैया, आप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। आप मूलतः तमिलनाडु के तूतुकुड़ी जिले से हैं। आप विद्यार्थी जीवन से ही सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में कार्य कर रहे हैं। चिकित्सा क्षेत्र में कैसर, कैंसर विशेषज्ञ के रूप में ख्याति प्राप्त है। आपकी शिक्षा एमबीबीएस और एमसीएच कैंसर विज्ञान तक हुई है तथा वर्तमान में कलपोक मेडिकल कॉलेज चेन्नई में कैंसर चिकित्सा विभाग में प्रोफेसर एवं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट के रूप में कार्यरत हैं। आपने अब तक एक हजार से अधिक कैंसर सर्जरी की है। आपके 27 चिकित्सीय शोध पत्र राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पत्रिकाओं में प्र-, प्रकाशित हुए हैं तथा 50 विद्यार्थियों को आप अति विशिष्ट कैंसर, कैंसर विषयक शिक्षा में मार्गदर्शन दे चुके हैं। आप कैंसर विज्ञान चिकित्सा से जुड़ी विभिन्न राष्ट्रीय संस्थानों में भी मान्य सदस्य हैं। आपका चिकित्सा से जुड़ा सेवा कार्य में विद्यार्थी काल से ही संबंध रहा है तथा तमिलनाडु में जो शिक्षा के विकास तथा तमिल इतिहास पर विशेष रुचि रखते हैं। आप वर्ष 1988 से परिषद के विभिन्न दायित्वों पर रह चुके हैं और पूर्व में आपने तमिलनाडु प्रांत अध्यक्ष वर्ष 2015 में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे हैं और आप अभाविपी के अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। माननीय श्री आशीष जी चौहान, आप मूलतः हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले के रोहड़ू से हैं। आपकी शिक्षा बीएससी, बीजेएमसी पत्रकारित्व, एमबीए तक हुई है। आप 2003 से अभाविप के संपर्क में हैं। आप पूर्व में राजकीय महाविद्यालय सीमा रोहड़ू से छात्र संघ अध्यक्ष, जिला संयोजक, विश्वविद्यालय इकाई अध्यक्ष, मंत्री, जिला संगठन मंत्री, राष्ट्रीय मंत्री रहे हैं। आपने हिमाचल प्रदेश में वामपंथी विचारों के विरुद्ध राष्ट्रवादी विचारों का प्रभावी नेतृत्व किया है। आपने थिंक इंडिया के माध्यम से इस सात वर्षों में अखिल भारतीय शिक्षण संस्थान आईआईटीज, आईआईएम, एनएलयू इत्यादि में शिक्षा के गुणवत्ता, विद्यार्थियों के मुद्दों को लेकर सराहनीय कार्य किया है। 2014 से भारत सरकार के युवा खेल मंत्रालय द्वारा आयोजित चीन यात्रा के प्रतिनिधिमंडल में सदस्य के रूप में आपकी चीन यात्रा हुई है। इसके साथ ही अमेरिका विदेश यात्रा विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित लॉजिस्टिक फेलो 2016 कार्यक्रम के माध्यम से आपकी अमेरिका यात्रा भी हुई है। आपके विभिन्न राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों में युवा विषय, भारत चीन संबंध एवं शिक्षा विषयों पर शोध पत्र, भाषण इत्यादि दिए हैं। पूर्व में आप अभाविप के अखिल भारतीय शिक्षण संस्थान कार्य थिंक इंडिया के संयोजक एवं मुंबई महानगर संगठन मंत्री रह चुके हैं। वर्तमान में इंडिया चीन यूथ डायलॉग के महासचिव भी हैं और आपका केंद्र मुंबई है। आप अभाविप के राष्ट्रीय महामंत्री हैं। श्री मोनिका चौधरी, आप मूल मेरठ उत्तर प्रदेश से हैं। आप अभाविप के media संयोजक हैं। 2009 से आप विद्यार्थी परिषद के संपर्क में हैं। 2017 से विद्यार्थी विस्तारिका हैं। आपकी शिक्षा बीएससी ऑनर्स एलएलबी दिल्ली विश्वविद्यालय से हुई है और वर्तमान में आप एलएलएम अध्ययनरत है। पूर्व में विभाग छात्रा प्रमुख, राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य, राष्ट्रीय मंत्री आदि दायित्व आप वहन कर चुके हैं। वर्तमान में आप राष्ट्रीय media संयोजक दिल्ली प्रांत की छात्रा प्रमुख हैं और आपका केंद्र दिल्ली है। हमारे साथ हमारे सबसे वरिष्ठ ऐसे श्री सुरेंद्र काका पटेल, जो कि ये राष्ट्रीय अधिवेशन के संरक्षण है, संरक्षक है, पूर्व राज्यसभा सदस्य है और जिस साल से कर्णावती में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कार्य शुरू हुआ तब से आप विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता रहे हैं। श्री निखिल भाई मेठिया, वर्तमान में आप विद्यार्थी परिषद gujarat प्रांत के प्रांत मंत्री हो और केंद्र कार्य समिति सदस्य और जूनागढ़ विभाग विभाग संयोजक का दायित्व निर्वाह कर रहे हैं। आप 2011 से विद्यार्थी परिषद के संपर्क में हैं। आप पूर्व में नगर सहमंत्री, नगर मंत्री, जिला संयोजक, प्रदेश टीएसवीपी प्रमुख, प्रदेश सहमंत्री आदि दायित्व वहन कर चुके हैं। आपका अभ्यास सिविल इंजीनियर है, इंजीनियरिंग में है और आप ड्रोन एप्लीकेशन में संशोधन कर रहे हैं। श्री परिंदुभाई भगत, जिसे हम प्रेम से श्री काकूभाई बुलाते हैं, आप gujarat के वरिष्ठ कर अधिवक्ता हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में आप बाल्यकाल से स्वयंसेवक हो और सबसे विशेष आप तृतीय वर्ष शिक्षित हैं। सामाजिक संस्थानों में आपकी सक्रियता एवं सहयोग निरंतर मिलता है। श्री प्रदीप सिंह वाघेला, आप मूलतः gujarat के रहने वाले हैं, स्वागत समिति के महामंत्री हैं। पूर्व में आप विद्यार्थी परिषद के पूर्णकालिक कार्यकर्ता भी रह चुके हैं। वर्तमान में आप राजनीति क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश मंत्री व पूर्व में भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के प्रदेश, प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। आप अहमदाबाद जिला संयोजक के नाते कार्य किया है। वर्तमान में आप नेहरू युवा केंद्र के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी हैं। अभी हमारे साथ मंच पे है अहमदाबाद के प्रथम महिला मेयर श्रीमती बीजलबेन पटेल। तो परिचय के बाद हम अपने विशिष्ट एवं राष्ट्र कार्य में जीवन भर जुड़े रहने वाले अनुकरणीय ऐसे आदरणीय मंचस्थ महानुभावों को पुष्पों से स्वागत करेंगे। तो सर्वप्रथम इस ऐतिहासिक 64वें राष्ट्रीय अधिवेशन के उद्घाटक पद्मश्री ए एस किरण कुमार का स्वागत करेंगे और जिस हेतु में अधिवेशन के स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष श्री परिंदुभाई भगत को निमंत्रित करता हूं। श्री परिंदुभाई।
आशीष चौहान जी के बाद श्रीमती बीजलबेन पटेल का स्वागत श्री निखिल भाई मेठिया द्वारा और सुरेंद्र भाई पटेल का स्वागत श्री प्रदीप सिंह वाघेला के द्वारा। मोनिका बेन के बाद, आशीष चौहान के बाद मोनिका बेन के बाद।
अब मैं समारंभ समारोह के मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री महोदय श्री विजय भाई रूपाणी का स्वागत स, अ, स्वागत समिति के महामंत्री श्री प्रदीप सिंह वाघेला से विनंती करूंगा। श्री प्रदीप सिंह वाघेला। अखिल भारतीय विधार्थी परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर एस सुबैया जी का स्वागत स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष श्री परिंदु भाई भगत जी से प्रार्थना करता हूं कि वो सुबैया जी का स्वागत करें। अपने राष्ट्रीय महामंत्री श्री आशीष जी चौहान का स्वागत प्रदेश मंत्री श्री निखिल भाई मेटिया करेंगे। निखिल भाई। और अब हमारे राष्ट्रीय media संयोजक सुश्री मोनिका चौधरी का स्वागत महानगर सहमंत्री सुश्री जिज्ञासा बेन करेंगे।
अभी श्री सुरेंद्र भाई पटेल का स्वागत के लिए मैं प्रदीप सिंह वाघेला को निमंत्रित करता हूं। आगे मैं श्रीमती बीजल बेन पटेल का स्वागत श्री निखिल भाई मेटिया को निमंत्रित करता हूं। अब हमारी अधिवेशन की स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष श्री परुंद परिंदु भाई भगत जी का स्वागत अधिवेशन संयोजक श्री दर्शन जी गुंजाल करेंगे। इसके लिए मैं दर्शन भाई को मंच पर आमंत्रण देता हूं। और अंत में स्वागत समिति के महामंत्री श्री प्रदीप सिंह वाघेला जी का स्वागत gujarat निजी विश्वविद्यालय कार्य प्रमुख श्री विजेश भाई परमार करेंगे। आपको मंच पर आमंत्रित करता हूं।
कार्यक्रम को अभी अगले दौर में ले जाते हुए मैं स्वागत भाषण हेतु स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष श्री परिंदु भाई भगत को आमंत्रित करता हूँ। श्री परिंदु भाई।
नमस्कार। देश की युवा शक्ति के इस महाकुंभ यानी कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के चौसठवें राष्ट्रीय अधिवेशन के उद्घाटन समारोह में gujarat की कर्णावती नगरी में पधारे सभी महानुभावों एवं गणमान्य अतिथियों का मैं स्वागत समिति की ओर से अंतःकरणपूर्वक और हृदयपूर्वक स्वागत करता हूं। हमारे लिए ये परम सौभाग्य की बात है कि इस अधिवेशन का दीप प्रज्वलन करने हेतु भारतीय अंतरिक्ष आयोग के अध्यक्ष एवं इसरो के पूर्व अध्यक्ष पद्मश्री किरण कुमार जी यहाँ पधारे हैं। प्रगतिशील gujarat के कर्मठ माननीय मुख्यमंत्री श्री विजय भाई रूपाणी जी इस अधिवेशन के मुख्य अतिथि के रूप में हमें प्राप्त हुए हैं। यह भी हमारे लिए बड़ी प्रसन्नता की बात है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर एस सुबैया जी, विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय महामंत्री श्री आशीष जी चौहान, राष्ट्रीय महिला media संयोजक सुश्री मोनिका चौधरी जी, प्रदेश मंत्री श्री निखिल भाई मेठिया जी, विद्यार्थी परिषद gujarat के संरक्षक और सभी चिंता करने वाले हमारे वडील एसएससी सुरेंद्र भाई पटेल, अहमदाबाद की प्रथम महिला और महापौर एवं श्रीमती बीजलबेन पटेल, स्वागत समिति के मेरे सहयोगी और महामंत्री श्री प्रदीप सिंह जी वाघेला, विद्यार्थी परिषद gujarat के प्रदेश अध्यक्ष श्री रवि सिंह जी जाला, यहाँ पधारे हुए कई विश्वविद्यालयों के कुलपति, उपकुलपति, कुलनायक, विविध शिक्षा विभाग के प्रबंधक, सेनेट के सदस्य तथा समग्र देश से पधारे हुए विद्यार्थी प्रतिनिधि, आप सभी का स्वागत समिति की ओर से मैं अंतःकरणपूर्वक स्वागत करता हूं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की स्थापना देश की युवा शक्ति को राष्ट्र के पुनर्निर्माण में जोड़ने के उद्देश्य से सन उन्नीस सौ उनचास में 1949 में की गई थी। तभी से लेकर आजकल एबी विद्यार्थी ABVP विद्यार्थियों को भारतीय संस्कृति की रक्षा, राष्ट्र गौरव और देश की समृद्धि की दिशा में ले जाने का महत्वपूर्ण कार्य कर रहा है। अखिल भारतीय परिष-, विद्यार्थी परिषद के आयोजित आज चौंसठवें राष्ट्रीय अधिवेशन के अवसर पर मैं विशेष रूप से स्वर्गस्थ प्रोफेसर नारायण राव भंडारी जी का स्मरण करना चाहूँगा, जिन्होंने gujarat में विद्यार्थी परिषद का प्रारंभ किया था और अभी तक आयोजित सभी अधिवेशन में उन्होंने बहुत मूल्य योगदान दिया था। बिल्कुल निस्वार्थ और फकीरी स्वभाव के श्री नारायण राव जी ने राष्ट्र की सेवा हेतु युवा ऊर्जा को सही दिशा देने में अपना जीवन लगा दिया था। आपकी पुण्य स्मृति में एक विशेष प्रदर्शनी का आयोजन इस परिसर में किया गया है, जिसमें उनके जीवन का कार्य तथा विद्यार्थी परिषद की आज तक के सभी प्रांतों की प्रगति एवं कार्यक्रमों का निर्देशन भी रखा गया है। आज देश के, देश में सबसे अधिक जनसंख्या युवाओं की है। युवा शक्ति ही तय करेगी कि हमारे देश का आने वाला कल कैसे होगा। ऐसे समय में यह आवश्यक है कि हम सही और गलत को परखें। एक तरफ हम नए भारत के निर्माण की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर जात-पात की बात हमें पीछे खींच रही है। जातिवाद के नाम पर समाज की एकता को तोड़ने के प्रयासों को हमें ठीक से समझना होगा। जातिवाद की संकीर्ण राजनीति एक समाज के रूप में हमें पिछड़ा बना देगी, हमें प्रगति से विमुख कर देगी।
आज देश के गांव-गांव में बिजली पहुंची है। पीढ़ियों से हमारे समाज में जो अंधियारा छाया हुआ था वहाँ उजाला हुआ है। शिक्षा के नए द्वार खुले हैं। प्राथमिक शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा और कौशल पाना अत्यंत सुलभ हो चुका है। देश के 10 करोड़ परिवार यानी 50 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत के अंतर्गत मुफ्त स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध हो रही है। गरीब महिलाओं को भी चूल्हा फूकने से आज़ादी दिलाकर गैस स्टोव और सिलेंडर दिए गए हैं। देश भर में सड़कों का निर्माण अत्यंत तेज गति से हो रहा है। हमारे स्पेस मिशन ने भी अभूतपूर्व उपलब्धियां हासिल की है। एक प्रगतिशील समाज और विकासशील देश के रूप में हमें आगे बढ़ना है। देश की जिम्मेवार युवा शक्ति के रूप में हमारा लक्ष्य विकास ही होना चाहिए। आने वाले समय में हमारी सूझबूझ और निर्णय शक्ति की कसौटी होगी। ऐसे समय में राष्ट्र भावना और देश नीति के हित में ही हम निर्णय करें, यह आवश्यक है। शिक्षा, कौशल और ज्ञान के क्षेत्र में जो सुधार हो रहे हैं उसे आगे बढ़ना, बढ़ाना वो विद्यार्थी परिषद के हम युवाओं का से अपेक्षित है। यह हमारी जिम्मेवारी भी है। देश की ऊर्जा शक्ति को फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। परिषद के ये चौंसठवें अधिवेशन की सुचारू और उत्कृष्ट व्यवस्था करने के लिए हर संच-, संभव प्रयास किए गए हैं और उसके लिए सहयोग देने वाले हर व्यक्ति का मैं आभारी हूं। फिर भी इसमें कोई कमी रह गई हो तो मैं क्षमा प्रार्थी हूं। फिर से सभी महानुभावों और अतिथियों का स्वागत समिति की सभी सदस्यों की ओर से मैं हृदयपूर्वक और अंतःकरणपूर्वक स्वागत करता हूं। वंदे मातरम, जय हिंद।
धन्यवाद परिंदु भाई। और अब इस उद्घाटन समारोह, समारोह के विधिवत रूप से अपना 64वां राष्ट्रीय अधिवेशन को उद्घाटित कर, करने के लिए मंचस्थ महानुभावों को मैं दीप प्रागट्य के लिए निमंत्रित करता हूं।
हरिः ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षुः सूर्यो अजायत श्रोत्राद्वायुश्च प्राणश्च मुखा दगनिरजायत आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्नमृतं मर्त्यञ्च हिरण्ययेन सविता रथेन देवो जाति भुवनानि
पश्यान्ना
शुभं करोतु कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदां मित्रबुद्धिविकासाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तु ते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।
इस अधिवेशन के काफ़ी आकर्षण है और जो प्रतिनिधि कल से इस परिसर में है उन्होंने रंगोली स्पर्धा से लेके प्रदर्शनी और आज ध्वजारोहण और परिसर में जो स्टेच्यूज, सेल्फी पॉइंट्स लगे हैं, ये सब आकर्षण है। और इसके साथ साथ अभी हम जो एक जो सस्पेंस था, हमारा अधिवेशन की थीम है भारत गौरव, और ये थीम पे हमने एक गीत बनाया है और ये गीत का लॉन्चिंग अभी हम करने जा रहे हैं। तो इस लॉन्चिंग हेतु अपने राष्ट्रीय महामंत्री श्री आशीष चौहान जी को थीम सॉन्ग लॉन्च करने के लिए अनुरोध करता हूं। बटन दबा के ये थीम सॉन्ग है वो लॉन्च होगा और हम सुन पाएंगे। आशीष जी।
कर्णावती gujarat में आएंगे सब मिल साथ रे। कर्म भूमि में कृष्ण के जहाँ साबरमती का घाट रे। होगा संगम युवा का करने मंथन सभी आएंगे। यहाँ गिर के हैं शेर प्रतिभाएं भी ढेर आएंगी। आयो रे अधिवेशन आयो रे, खुशियां संग में लायो रे। देखोगे जब रंग लघु भारत के, देखोगे जब रंग लघु भारत के, होगा मन में उल्लास रे। इस नवनिर्माण की नगरी में, इस सोमनाथ की धरती ने सरदार अपने संकल्पों से भारत की एकता दिखलाई। इस नवनिर्माण की नगरी में, इस सोमनाथ की धरती ने सरदार अपने संकल्पों से भारत की एकता दिखलाई। आयो रे अधिवेशन आयो रे, खुशियां संग में लायो रे। देखोगे जब रंग लघु भारत के, देखोगे जब रंग लघु भारत के, होगा मन में उल्लास रे। आयो रे अधिवेशन आयो रे।
धन्यवाद। जो प्रतिसाद आपने दिया है ये लॉन्चिंग पे, तो आने वाले समय में हर प्रांत में ये गीत गूंजेगा। ये चार दिन तो गूंजता रहेगा आपके दिल दिमाग में। और ये उल्लास और साबरमती के तट पे ये युवाओं का सैलाब, जैसे साबरमती भी सोचती होगी कि ये सैलाब कहाँ से आया। तो खूब खूब धन्यवाद गीतकार और संगीतकारों को। और ये लॉन्चिंग अपने समय में, उद्घाटन में एक सस्पेंस था और शायद ये जचा है। अब आगे बढ़ते हुए मैं राष्ट्रीय महामंत्री श्री आशीष जी को उद्बोधन के लिए निमंत्रण करता हूँ। आशीष जी।
मंचस्थ इसरो के पूर्व अध्यक्ष पद्मश्री डॉक्टर किरण कुमार जी, gujarat के सम्मानित माननीय मुख्यमंत्री विजय भाई रूपाणी जी, सम्मानित राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, हम सबके gujarat के कार्यकर्ताओं के प्रिय सुरेंद्र काका जी, इस नगर की सम्मानित मेयर बीजल बेन, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की राष्ट्रीय media प्रमुख सुश्री मोनिका जी, यहाँ उपस्थित संचालन स्वागत समिति के सम्मानित अध्यक्ष, महामंत्री, gujarat प्रांत के माननीय अध्यक्ष, मंत्री, मेरे सामने उपस्थित इस कर्णावती महानगर के सुधीजन, media के बंधु, दोनों और गलियारों में बैठे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पिछले कई दशकों में लगातार कार्यकर्ता करके जिन्होंने काम किया है, ऐसे कार्यकर्ता बंधु, और वास्तव में कहें आज सिंधु सरोवर जम्मू कश्मीर से लेकर के अंडमान निकोबार तक, अरुणाचल प्रदेश से कच्छ तक, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की जो एक विशाल स्वरूप को प्रदर्शित करता है, ऐसी युवा शक्ति को जो यहाँ उपस्थित है, ऐसे डॉक्टर विक्रम साराभाई नगर में आपका हार्दिक स्वागत है। और अगर गुजराती में कहूं, आपनो gujarat में स्वागत है। वास्तव में यह गलत नहीं होगा कि 70 वर्ष की विद्यार्थी परिषद की यात्रा के अंदर जिस प्रकार यह विशाल स्वरूप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का बना है, उसके अंतर्गत ये पड़ावों के तौर पे, स्टेशन के तौर पे 64वां अधिवेशन पिछले 63 अधिवेशनों की कुछ बखान, कुछ गायन करते हुए आता है।
ये अधिवेशनों के दौरान विद्यार्थी परिषद की जो यात्रा चली है, उसमें विद्यार्थी परिषद के कई कार्यकर्ता जो विद्यार्थी परिषद रूपी रेल में आकर के आगे बढ़े, फिर स्टेशन उतरते उतरते गए, समाज के प्रत्येक भाग में जाते जाते समाज के अंग हो गए। परंतु उस रेल का वास्तव इंजन कौन सा है, वो रेल है कौन सी? तो वो रेल है 30 लाख विद्यार्थियों की शक्ति वाली, देश के प्रत्येक कैंपस के अंदर राष्ट्रवाद का परचम फैलाने वाली, आईआईटी से लेकर आईआईएम से लेकर नेशनल यूनिवर्सिटी से लेकर प्रदेश के विश्वविद्यालयों से लेकर राष्ट्रीय विश्वविद्यालयों तक काम करने वाली, राष्ट्र को जोड़ने वाली ऐसी संस्कारी शक्ति का नाम अगर कोई है तो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद है। विद्यार्थी परिषद के बारे में कहा गया कि यह 2.0 वर्जन के साथ आई है। 2.0 वर्जन मायने कि समाज के अंदर कोई घटना घटती है तो उसके बारे में नया चिंतन लेकर के विद्यार्थी परिषद आती है, नए solution लेकर के आती है। कैंपसेस के अंदर घटनाएँ होती हैं, समाज के अंदर ऐसा भाव बनता है कि बहनें सुरक्षित नहीं है, कानून कड़े होने चाहिए, समाज के अंदर मूल्यों के बारे में चर्चा होनी चाहिए, शिक्षा में सुधार होना चाहिए, परंतु कोई संगठन नहीं निकला, कोई व्यक्ति नहीं आया जिसने यह कहा हो कि हम मिशन साहसी जैसा कार्यक्रम लाएँगे और समाज में सुदृढ़ करने के लिए, ठीक करने के लिए गांव-गांव जाएँगे और 7 लाख बहनों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देने का काम जो विद्यार्थी परिषद ने किया है। तो अगर तकनीकी की भाषा से कहें, आज की इंडस्ट्री की भाषा से कहें, इनोवेशंस की भाषा में कहें, तो जब हमने प्रोटोटाइप इस साल की फरवरी के अंदर मुंबई में किया तो केवल 7000 छात्राओं को ट्रेनिंग देने के बाद हमने इसको कितने गुना मल्टीप्लाई किया। अगर आप 100% की बात करते हैं, दो गुना करते हैं तो उसको डबल कहना करते हैं, टू एक्स। विद्यार्थी परिषद ने समाज के अंदर बहनों सुरक्षित हों उसके लिए नए प्रयोग को इंप्लीमेंट करने के लिए उसको 100 गुना बड़ा करते हुए 7000 से 7 लाख संख्या तक गई है। आज एक सुखद प्रयोजन भी है। सुखद प्रयोजन यह है, जिस प्रकार मंच पर से बताया गया कि सन 2003 के अंदर डॉक्टर के कस्तूरीरंगन जी, तात्कालिक इसरो के प्रमुख, वे अतिथि स्वरूप इस विद्यार्थी परिषद के अधिवेशन में आए थे।
आज 2018 के अंदर इसरो के पूर्व प्रमुख और वास्तव में आज के समय में अंतरिक्ष आयोग के अध्यक्ष, वे हमारे उद्घाटक के तौर पे, अतिथि के तौर पे यहाँ पर आए हैं। और जिस नगर में यह कार्यक्रम हो रहा है रिवर फ्रंट के सामने, उसका नाम डॉक्टर विक्रम साराभाई है। वो इसरो के संस्थापक, ऐसे पर्सनैलिटी के नाम पर और जिन लुमिनरीज का लगातार विद्यार्थी परिषद को सानिध्य मिलता रहा है, तो जिस प्रकार 2003 में विद्यार्थी परिषद कैंपसेस के अंदर नई क्षेत्र के अंदर जा रही थी, नए नए आयाम खोलने के बारे में सोच रही थी, उसी प्रकार इसरो का अनुसरण करते हुए विद्यार्थी परिषद ने जैसे इसरो पीएसएलवी से आज जीएसएलवी और मास मिशन चंद्रयान वन, चंद्रयान टू तक पहुंची है, विद्यार्थी परिषद भी थिंक इंडिया, वोसी, कितने एसएफडी, एग्रीविजन, मेडिविजन, कितने ही आयामों के साथ आज देश के प्रत्येक क्षेत्र के अंदर लीडरशिप देने का काम कर रही है। यह गलत नहीं होगा यह कहना कि विद्यार्थी परिषद आज आईवी लीग कैंपसेस तक पहुंची है। विद्यार्थी परिषद में एबीवीपी ओवरसीज के माध्यम से उन कैंपसेस तक विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता पहुंचता है। चीन, रशिया, वहां पर भी विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता उन विद्यार्थियों से मिलकर के देश से विदेश तक के संपर्कों को बनाने का काम संगठन के माध्यम से कर रहे हैं। मैं अगर मानूं यह यात्रा विद्यार्थी परिषद की है तो यह समाज के बीच में चल रही घटनाओं के बारे में सजग होने के बारे में उस समय त्वरित प्रयास करने का कोई एक नाम, कोई एक संगठन, कोई एक प्रकल्प है तो विद्यार्थी परिषद है। समाज को तोड़ने वाली शक्तियां गांव देहात में जाकर के बरगलाने का काम करने लगी, फेक news का कैंपेन करने लगी, तो विद्यार्थी परिषद ने अनुभूति सर्वेक्षण अभियान किया और हम गांव में गए, गली कूचों में गए, दूर सुदूर इलाके में गए और विद्यार्थियों को बताया कि वास्तव में समाज की अनुभूति करनी है, संवाद करना है तो यह अभियान आवश्यक है। हम हॉस्टल्स के अंदर गए, हॉस्टल के अंदर छात्रावास संपर्क अभियान किया कि जो देश को तोड़ेंगे जाति के नाम पर, पंथ के नाम पर, भाषा के नाम पर, क्षेत्र के नाम पर, उनको निरस्त करने के लिए यह विद्यार्थी परिषद की 30 लाख की शक्ति है। ये कैंपसेस कैंपसेस जाएगी, हॉस्टल हॉस्टल जाएगी, गांव-गांव में जाएगी और देश को तोड़ने वाली शक्तियों को परास्त करने के लिए एक संवाद खड़ा करेगी। ऐसा संवाद खड़ा करते हुए पिछले एक वर्ष के अंदर ही नहीं तो लगभग 3 वर्षों के अंदर अनुभूति की सर्वेक्षण और सामाजिक संपर्क अभियान विद्यार्थी परिषद ने किया है। और इस वर्ष महामंत्री रिपोर्ट के दौरान मैं पढ़ रहा था कि किस प्रकार हॉस्टल्स के संपर्क अभियान हमने किया है और वास्तव में विद्यार्थियों के साथ संपर्क करते हुए संवाद करने का काम विद्यार्थी परिषद ने खड़ा किया।
हमारे विरोध में कैंपसेस में कई घटनाओं में विद्यार्थी परिषद का नाम जोड़ने के प्रयास हुए, एचसीयू में अनर्गल बातें बताई गई, आरोप लगाए गए। तो मैं यहाँ से एचसीयू के कार्यकर्ताओं को भी बधाई देना चाहता हूँ कि यह जो अभियान विद्यार्थी परिषद ने लिया था सतत संवाद का, जो लगातार कैंपस के अंदर हम देश को जोड़ने वाली शक्ति के रूप में काम कर रहे थे, ये उसका ही अनथक प्रयास है कि एचसीयू के अंदर आठ सालों के बाद अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद सारी सीटें जीत करके आई और जो आरोप लगाने वाले व्यक्ति थे, जो देश को तोड़ना चाहते हैं, उसके ऊपर विद्यार्थी परिषद का ये अनथक प्रयास के कारण ही जो सच्चाई समझ करके कुछ कार्यकर्ता विभिन्न संगठनों से मिलकर के इस बड़ी लहर में आज जुड़े हैं, तो हम देखते हैं कि सच्चाई जान लेने के बाद आज वही युवा विद्यार्थी परिषद के लीडर्स के तौर पे खड़े हैं। तो ऐसा सर्वसमावेशी सबको जोड़ने वाला ये अभियान एचसीयू के अंदर होता है। तो वास्तव में विद्यार्थी परिषद समय के साथ जिस समय कोई घटना घटने को बनती है उस समय उसका solution देने के लिए खड़ा होता है। ऐसा संगठन देश के प्रत्येक कोने में कैंपसेस के अंदर राष्ट्र को जोड़ने वाली शक्ति के तौर पे काम कर रहा है, समाज के अंदर एक विजिलेंट फोर्स के तौर पे काम कर रहा है और राष्ट्र भारत माता की जय इस नारे को बुलंद करने के लिए काम कर रहा है। मैं पुनः बार आपका इस अधिवेशन के अंदर अभिनंदन करता हूं। इन चार दिनों के अंदर वास्तव में विद्यार्थी परिषद की यह राष्ट्रवादी शक्ति नए संदेश लेकर के अपने अपने कार्यक्षेत्र में जाएगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। थीम सॉन्ग की जैसे ही आपके शब्द ये युवा श्रोता जे जो हजारों की संख्या में छात्र यहाँ उपस्थित है उसको छू गए हैं। और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद अभी विविध आयाम द्वारा गांव-गांव तक पहुंच रहा है अपना राष्ट्रीय विचार। तो खूब खूब धन्यवाद। और आगे बढ़ते हुए मैं श्री श्री मोनिका जी चौधरी को अपने भारत के प्रधानमंत्री जी का संदेश के वाचन हेतु निमंत्रित करता हूं। मोनिका जी।
मंच पर उपस्थित सभी अतिथिगण एवं मेरे समक्ष उपस्थित देश भर के कोने-कोने से आई युवा तरुणाई, संस्कार किसे कहते हैं उसका उदाहरण पेश करने के लिए आज मैं यहाँ पर उपस्थित हुई हूँ। हम सभी जानते हैं कि जब भी कोई व्यक्ति अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के संपर्क में आता है तो उसे एक पारिवारिक अनुभूति होती है।
विद्यार्थी परिषद का देश हित में कार्य देखकर जो जुड़ाव उस व्यक्ति का संगठन से के साथ होता है, वो संस्कार के रूप में उसके जीवन में शामिल हो जाता है। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, जो लगातार इस देश को विकास पथ पर ले जाने हेतु अग्रसर हैं, उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के चौसठवें राष्ट्रीय अधिवेशन की शुभकामनाएँ एवं युवा तरुणाई से अपनी अपेक्षाएँ रखने हेतु एक संदेश पत्र विद्यार्थी परिषद को भेजा है। वो संदेश पत्र मैं आप सभी के समक्ष पढ़ती हूँ। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के चौसठवें राष्ट्रीय अधिवेशन के आयोजन के बारे में जानकर प्रसन्नता हुई। ज्ञान, शील और एकता के ध्येय के साथ चल रहे देश भर के महाविद्यालयों व विश्वविद्यालयों के छात्र छात्राओं को शुभकामनाएँ। देश के सामाजिक व राजनीतिक बदलावों के साथ भविष्य के लिए नीति निर्माण में युवा विद्यार्थियों की राय और सहभागिता उपयोगी होती है। समस्त देशवासियों, विशेषकर युवाओं के सक्रिय योगदान से पिछले कुछ वर्षों में हमने विविध क्षेत्रों में कई गौरवपूर्ण उपलब्धियाँ हासिल की हैं और विकास की राह में राष्ट्र निरंतर अग्रसर है। वर्ष 2022 में देश की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने तक न्यू इंडिया के स्वप्न को साकार करने में युवा शक्ति की भूमिका बेहद अहम सिद्ध होगी। युवा छात्र छात्राओं और राष्ट्र हित के विभिन्न विषयों को मुखरता से उठाने में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की भूमिका सराहनीय रही है। मुझे उम्मीद है कि अधिवेशन में बदलते दौर की चुनौतियाँ, देश के विकास और समाज के प्रति दायित्वों सहित अन्य विषयों पर रचनात्मक, विचारपूर्ण और फलदायी चर्चा होगी। राष्ट्रीय अधिवेशन के आयोजकों एवं इस, इसमें हिस्सा ले रहे सभी छात्र छात्राओं को बधाई व शुभकामनाएँ। नरेंद्र मोदी। मेरा सौभाग्य है कि ये संदेश पत्र आप सभी के समक्ष रखने का अवसर मुझे मिला। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मोनिका जी आपका ये पठन के लिए। अब मैं gujarat प्रांत के <clears throat> मुख्यमंत्री और हमारे अतिथि विशेष आदरणीय श्री विजय भाई रूपाणी जी को उद्बोधन हेतु निमंत्रण देता हूँ। श्री विजय भाई रूपाणी।
मंच पर उपस्थित इस अधिवेशन के उद्घाटक पद्मश्री अंतरिक्ष आयोग के अध्यक्ष माननीय श्री किरण कुमार जी, विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय सुबैया जी, विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय महामंत्री माननीय आशीष चौहान जी, हमारे अहमदाबाद के महापौर श्रीमती बिजल पटेल जी, आदरणीय बरसों तक जिन्होंने विद्यार्थी परिषद के पालक के नाते काम किया, ऐसे हमारे वडील सुरेंद्र काका जी, प्रांत अध्यक्ष रवि सिंह जी, प्रांत प्रदेश मंत्री श्री मेठिया जी और media संयोजक बहन मोनिका चौधरी जी, स्वागत समिति के कार्यकारी अध्यक्ष परेंदु जी और महामंत्री प्रदीप सिंह जी और देश के कोने-कोने से आए हुए, कश्मीर हो या कन्याकुमारी, कच्छ हो या गुवाहाटी, सभी कोने-कोने से आए हुए मेरे विद्यार्थी परिषद के प्रिय कार्यकर्ता भाई और बहनों, सबसे पहले इस साबरमती नदी के तट पर, गांधी और सरदार की भूमि पर, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी की कर्मभूमि पर और राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की कर्मभूमि पर मैं आप सबका और gujarat के चप्पा चप्पा आप सबका हार्दिक स्वागत करता है। सन 1973 में सालों के बाद आज फिर से मुझे विद्यार्थी परिषद की याद आ रही है। उस वक्त अहमदाबाद में ही राष्ट्रीय अधिवेशन था और मैं आप की तरह वहां ही नीचे बैठकर भारत माता की जय का नारा लगा रहा था। और विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता के नाते सामाजिक उत्तरदायित्व, राष्ट्रवाद से भरपूर हमारी मानसिकता, और उसके कारण ये विचारधारा और हमें इस काम में राष्ट्र के लिए जीना, राष्ट्र के लिए मरना, ये सब विद्यार्थी परिषद ने सिखाया था। मुझे आज ऐसा लगता है कि मैं आज अपने माहिर में आया हूं, अपने परिवार में आया हूं। और जिस तरीके से आप लोग आने वाले भारत के निर्माण के लिए, नया भारत के निर्माण के लिए जोश से लेकिन होश के साथ आप लोग जिस तरीके से आपका उत्साह दिखाई पड़ता है, मुझे पूरा भरोसा है कि भारत का भाग्य आने वाले दिन में जरूर हम बदलने वाले हैं और भारत को परम वैभव के शिखर पर हम ले जाने के लिए हम कटिबद्ध बनने वाले हैं। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने जिस वक्त विद्यार्थी परिषद का परिषद की स्थापना हुई, उसी वक्त ये सोचा था कि भारत की युवा शक्ति को हम भारत के निर्माण के लिए, भारत की छात्र शक्ति को राष्ट्र शक्ति बनाने के लिए हम लोग उसमें जोड़ेंगे और उस दिशा में काम करेंगे। और सन उन्नीस सौ उनपचास से लेकर आज तक ये चौसठवां राष्ट्रीय अधिवेशन है। कई पीढ़ियों ने कठोर परिश्रम करते करते इस युवा पीढ़ी छात्र शक्ति को राष्ट्र शक्ति के काम में लगाने के लिए काफी काम किया है। और मैं मानता हूं कि विद्यार्थी परिषद ने समय समय पर राष्ट्रीय प्रश्नों पर अगर उत्तरदायित्व नहीं निभाया होता तो कदाच देश को तोड़ने वाले लोग सफल हो गए होते। जिस तरीके से यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालयों में इस देश को तोड़ने के लिए जो शक्तियां काम कर रही है, उसको ललकारने के लिए, उसको चैलेंज देने के लिए और भारत माता की जय, वंदे मातरम के जय घोष के साथ कार्यकर्ता काम करते हैं, उनको नहीं रोका होता तो आज देश की स्थिति कदाच दूसरी होती, क्योंकि इस देश में अलगाववाद, आतंकवाद, नक्सलवाद, जातिवाद, भाषावाद, प्रांतवाद, इन सभी समस्याओं को उनको तोड़ने के लिए, उनको रोकने के लिए विद्यार्थी परिषद ने सकारात्मक सक्रिय अपनी भूमिका बजाई, अपनी भूमिका रखी है। और जिस तरीके से विद्यार्थी परिषद ने उसी वक्त 71, 72 से इस देश में भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए छात्र शक्ति राष्ट्र शक्ति बने, छात्र नेता राष्ट्र नेता बने और भ्रष्टाचार के खिलाफ नवनिर्माण जैसे आंदोलन विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता ने किए। बाद में जयप्रकाश नारायण जी को भी लाकर छात्र संघर्ष समिति और पूरे देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ छात्र शक्ति ने आंदोलन किया और विद्यार्थी परिषद की उसमें भी एक अहम भूमिका रही है। विद्यार्थी परिषद ने ग्रामोत्थान के लिए पीड़ित, शोषित, वंचित गरीबों के लिए भी काफी रचनात्मक कामों भी विद्यार्थी परिषद ने किए हैं। विद्यार्थी परिषद ने सामाजिक समरसता, हम सब भारतीय एक हैं, भूल से न मुख में जाति पंथ की न बात हो, ये हम गीत गाते गाते भारत माता की जय बोलते बोलते उस दिशा में पूरे भारत हमारे लिए भारत माता की सेवा ही, उसके लिए जीना, उसके लिए मरना, उस दिशा में हम कार्यरत बने। और आज देश की एकता, अखंडता, देश का सार्वभौमत्व के लिए विद्यार्थी परिषद ने भी काफी आंदोलन भी किए हैं। विद्यार्थी परिषद ने राष्ट्र पर जब जब कोई भी मुसीबत आई, कोई भी नेचुरल कैलामिटीज और कोई भी पूर, धरतीकंप, उसमें भी सक्रिय सहयोग के साथ युवा शक्ति, छात्र शक्ति को साथ में लेते हुए राष्ट्र निर्माण के लिए काम में भी काम किया है। आज के दिन में मैं मानता हूं कि यह अधिवेशन, चार दिन का अधिवेशन, यहां संकल्प करे कि जिस तरीके से हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी 2022 में आजादी के 75 राष्ट्रवाद प्रबल हो और इस देश की जो एकता को खंडित करने वाले परिबल है, तत्व है, उनको हम परास्त करें, भारत को महासत्ता बनाए। सच अर्थ में हम वंदे मातरम का जय घोष करते हैं, वंदे मातरम गाते हैं। हमारी भारत माता सुजलाम सुफलाम बने, जिसमें कोई भूखा ना हो। रात के वक्त सबके पेट में पूरा वो भरपूर भोजन हो। सरस्वती जैसी भारत माता, ज्ञान पुंज भारत माता बने, कोई निरक्षर न रहे, सभी के यहां ज्ञान का दीपक जले। भारत माता दुर्गा जैसी हो, कोई हमें ललकार न सके और हम अपनी शक्ति पर खड़े रहे। भारत माता ऐसी हो, सच में दूध घी की नदियां बहे, अन्नपूर्णा जैसी भारत माता बने। ऐसी भारत माता के निर्माण के लिए, नया भारत का निर्माण करने के लिए हम संकल्पबद्ध बने। और मुझे लगता है कि युवा शक्ति ये सब कर सकती है, क्योंकि युवा शक्ति, छात्र शक्ति सच अर्थ में ये छात्र शक्ति में जो जोश होता है, छात्र शक्ति में क्रांति करने की जो ताकत होती है, और दुनिया में जितनी क्रांतियां हुई वो युवानों ने की, छात्रों ने की है। और उसी तरीके से देश की छात्र शक्ति को देश के काम के काम में लगाने के लिए अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद उस दिशा में इस अधिवेशन में आने वाले भारत दुनिया के साथ आंख से आंख मिलाकर काम करे। भारत की युवा पीढ़ी इस देश की सभी चैलेंज अपने कंधों पर उठाए। इस दिशा में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता अहम भूमिका भजवे, वो ऐसी मैं अपेक्षा करता हूं। इस चार दिन के अधिवेशन में आप सब काफी चर्चा करेंगे, देश की चिंता करेंगे और मुझे आनंद है कि लोग कहते हैं कि आज की युवा पीढ़ी को कुछ समाज और राष्ट्र के लिए ध्यान भी नहीं रखते हैं, उसके बारे में चिंता भी नहीं करते हैं। ऐसे लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि ऐसा नहीं है। आइए विद्यार्थी परिषद के अधिवेशन को देखिए कि उसमें आने वाले विद्यार्थी इस देश के लिए चिंतित है और इस देश के लिए समर्पित होने के लिए भी कार्यकर्ता किस तरीके से काम करते हैं। तो आप सबको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और सच अर्थ में आप सब आने वाले भारत के इस छात्र शक्ति को राष्ट्र शक्ति बनाने के लिए और ज्ञान, चरित्र, एकता के साथ नेशनल राष्ट्र के बनाने के लिए, सो जाने के लिए आप सब लोग चरित्रवान भारत की नई पीढ़ी बनाएंगे और व्यक्ति निर्माण के लिए जिस तरीके से विद्यार्थी परिषद काम करती है, परिषद के बहुत सारे लोग, यशवंतराव केलकर जी, प्रोफेसर बाल आप्टे जी, मदन दास देवी जी, इन सभी लोगों ने इस परिषद के इस ऊंचाई पर ले जाकर बहुत कार्यकर्ता को निर्माण किया है। उसी तरीके से ये अपना कार्य आगे बढ़ता बढ़ते भारत माता वास्तव में जगत जननी बने, ऐसी शुभेच्छा के साथ आप सबको gujarat की धरती पर बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। मैं अपने आप को भी सौभाग्यशाली समझता हूं कि आज इस अधिवेशन में विद्यार्थी परिषद के पुराने कार्यकर्ता के नाते, मुख्यमंत्री में बाद में हूं, पुराना कार्यकर्ता के नाते आप बीच में मुझे आने का ये अवसर प्राप्त हुआ, इसलिए मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूं। आप सबका खूब खूब धन्यवाद। भारत माता की जय, जय जय गरवी gujarat.
આભાર વિજયભાઈ.
वंस अ कार्यकर्ता ऑलवेज अ कार्यकर्ता। और हमारे सामने विजय भाई जो कुछ क्षण अपने भाषण में बोले, उसमें हर लाइन में राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद। आपकी जगह उन्होंने उल्लेख किया, बैठे थे और भारत माता की जय। और आज भी मुख्यमंत्री के ना-, gujarat के माननीय मुख्यमंत्री के नाते उसको यही चिंता है कि युवा पीढ़ी, अगली पीढ़ी भारत की चिंता करे। और वो विश्वास जताया, क्योंकि ये अविरत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का एक आंदोलन है जिसमें हर एक को विश्वास होता है कि यहाँ जो कार्यकर्ता आते हैं वो राष्ट्रवादी व्यक्ति बन के समाज में जाएंगे, काम करेंगे। खूब खूब, अ, धन्यवाद। और आगे बढ़ते हुए मैं अपने उद्घाटक, अ, आदरणीय पद्मश्री किरण कुमार जी को निमंत्रण करता हूं कि हमें मार्गदर्शित करें। श्री किरण कुमार जी।
आप सबको सादर प्रणाम। माननीय gujarat के मुख्यमंत्री श्री रूपानी जी, सुरेंद्र काका ಹಾಗೂ मंचस्थ सभी गण्य व्यक्तियों को प्रणाम करते हुए चौसठवां राष्ट्रीय अधिवेशन अखिल भारत विद्यार्थी परिषद के ये संदर्भ में यहाँ पे gujarat के पवित्र क्षेत्र में, जो क्षेत्र मेरा भी कर्म क्षेत्र रहा है, मैं यहाँ पे करीब करीब 40 साल यहाँ पे स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में काम कर चुका हूँ। ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದ್ರು ಕೂಡ ನನ್ನ कर्म क्षेत्र gujarat हो गया है। मैं ऐसे महसूस करता हूँ कि मैं गुजराती हूँ, क्योंकि मेरे जीवन के ज़्यादातर समय मैं gujarat में व्यतीत किया हूँ और यहाँ पे काम कर चुका हूँ। मुझे आप इस संदर्भ में यहाँ आके आप सबके सामने हिंदुस्तान में, भारत देश में एक ऐसा क्षेत्र है जिस क्षेत्र में पूरा दुनिया भारत की तरफ देखता है। अगर पूरा दुनिया भारत की तरफ देखता है, वो किस लिए ऐसा हुआ है और कौन इसके लिए कारणदायी है, अगर ये देखते हैं हम यहाँ के जो सन ऑफ द सॉइल बोलते हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई, जो पूर्व यहाँ के यहाँ पे जन्म लिए हुए, उनका एक ऐसा सोच था जिस समय रशिया और अमेरिका ने एक दूसरे के साथ कंपटीशन कर रहे थे या पाईपोटी लगा रहे थे, उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार रशिया ने एक स्पुतनिक को उड़ाया। उस समय यहाँ के डॉक्टर विक्रम साराभाई का सोच ये था, ये नया क्षेत्र, नया तंत्रज्ञान का क्षेत्र इस्तेमाल करके हम कैसे इंडिया के त्वरित प्रगति के लिए काम कर सकते हैं। उनका ही सोच था जिसके वजह से हिंदुस्तान में बिल्कुल पहली बार 1963 में तुम्बा इक्वेटोरियल रॉकेट लॉन्चिंग साइट में उन्होंने अपने स्नेहितों के साथ मिलके एक बिल्कुल पहला रॉकेट छोड़ा था 1963 में। उस समय उन्होंने वहाँ पे वो रॉकेट छोड़ने के लिए जब काम चालू करना शुरू किया, उनको एक दिक्कतें आई। वो ऐसा था कि वहाँ के बीच में मछुआरों को समझ समझाना पड़ा कि आज ये जगह आप हमारे लिए छोड़िए, हम आगे इस कार्य क्षेत्र से पूरा हिंदुस्तान को फ़ायदा कराने वाले हैं। तो उन्होंने उस समय मछुआरों को एक आश्वासन दिया था। जैसे ही ये आश्वासन को पूरा करने के लिए 1999 से इसरो के एक उपग्रह के ज़रिए समुद्र का पानी का कलर देख के उसके ज़रिए समुंदर में आप कहाँ जाएंगे तो आपको मछली मिलेगा, ये माहिती देने के लिए इसरो ने हैदराबाद के एक Indian National Centre for Ocean Information System, उसके ज़रिए मछुआरों को कहाँ पे आपको मछली मिलेगा पकड़ने के लिए ये माहिती देना चालू किया। सिर्फ ये एक काम से हिंदुस्तान में करीब करीब पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार करोड़ हर एक साल की बचत होती है, क्योंकि ये मछुआरों को जगह ढूंढना नहीं पड़ती है और पेट्रोल और डीजल को ज़्यादा व्यतीत नहीं करना पड़ता है। यही कार्य क्षेत्र में हमने एक और सफलता हासिल की। पिछले साल आप जानते ही हैं कि हमारे नाविक कॉन्स्टिलेशन का एक सात उपग्रहों का समूह का इस्तेमाल करके एक छोटा सा गैजेट बैटरी ऑपरेटेड जिसको आप बोट में फिट करेंगे, उसके ज़रिए नाविक के उपग्रह के ज़रिए वो माहिती इकट्ठा करती है और मछुआरों के हाथ में जो मोबाइल है उसके वाईफाई के थ्रू कम्युनिकेट करके मछुआरों को अपने नेशनल, अपने मातृभाषा में ये समझाती है और ये मोबाइल में कंपास नीडल के ज़रिए उनको कहाँ जाने का ज़रूरत है मछली पकड़ने के लिए वो दिखाती है और अपने मातृभाषा में आने वाले आपदों के बारे में, समुंदर के पानी के स्थिति के बारे में चेतावनी भी देती है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी एक आदमी अनपढ़ हो, जो पढ़ नहीं सकता, लिख नहीं सकता, फिर भी आज के जो तंत्रज्ञान है उनका मोबाइल में उनको समुंदर में करीब करीब 100 मील या 200 मील तक जाते हुए भी ये बाह्याकाश तंत्रज्ञान का तंत्रज्ञान के ज़रिए उनको दैनंदिन जीवन करने के लिए ये सुविधा प्राप्त होती है। ये काम भी इसरो ने अपने उपग्रहों के ज़रिए किया है। उसके अलावा बिल्कुल शुरू शुरू में डॉक्टर साराभाई का एक और बड़ा महत्वपूर्ण प्रयोग था, जिस समय हिंदुस्तान में केवल चार मेट्रोस में, जैसे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता, खाली चार जगह ब्रॉडकास्टिंग सर्विस था, कोई आदमी टेलीविज़न देख सकता था। उस समय अहमदाबाद में भी ये सुविधा नहीं थी। उस समय अपने विक्रम साराभाई जी ने क्या किया था, अमेरिका के नासा वालों के साथ बातचीत करके उनका एक एडवांस्ड उपग्रह को एक साल तक हिंदुस्तान के ऊपर लेके आए और यहाँ अहमदाबाद में ही, अहमदाबाद का स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में ये आज आप जैसे डायरेक्ट टू होम देखते हैं टेलीविज़न, उस तरफ उस समय डायरेक्ट टू कम्युनिटी से टेलीविज़न सेट्स के ज़रिए हिंदुस्तान के करीब करीब 2400 विलेजेस, उसमें विलेजर्स को और फार्मर्स को माहिती देने के लिए ये जो direct to tele direct to community sets बना के ये प्रयोग किया। उस समय पूरा दुनिया में एक सबसे बड़ा सोशो टेक्नोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट था और ये एक्सपेरिमेंट के ज़रिए बाह्याकाश से ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, टेलीकम्युनिकेशन सर्विस और दूसरा अपना जो मीटरोलॉजी के लिए साइक्लोन कहाँ है वो देखने के लिए भी उपग्रहों के ज़रिए काम करना चालू किया। आज हमारे पास करीब करीब उनचास या 49 उपग्रह काम करती है। उसमें कुछ उपग्रह ऐसा है कि हिंदुस्तान के आसपास हर 15 मिनट में कौन मोड़ों का या क्लाउड्स जो बोलते हैं उसका चलन कैसा है उसको देख के साइक्लोन के बारे में अपने कोस्टल एरिया में करीब करीब एक हफ्ता पहले, पाँच छः दिन छः दिन पहले ही जिस जगह पे ये साइक्लोन आने वाला है, किस समय पे आने वाला है, ये माहिती इंडिया मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के ज़रिए डिज़ास्टर रिलीफ एजेंसी को देते हुए अपने पिछले काफ़ी साइक्लोन जब आया है तब भी सुपर साइक्लोन के समय अपना लोगों का जीवन हानि नहीं हुआ है। जिस पहले के दशक में सुपर साइक्लोन आता था तो करीब करीब पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार लोग अपने जीवन खो बैठते थे, मगर आज ये उपग्रहों के ज़रिए, हमारा बाह्याकाश का तंत्रज्ञान के ज़रिए ये काम हमको करने का अवकाश मिला है और इससे हमारे देश में काफ़ी तरक्की भी हुआ है। इसके अलावा।
टेलीकम्युनिकेशन एरिया में देखें, आज आपके हाथ के मोबाइल में दुनिया में जिसी जगह पे, कोई भी जगह पे इस क्षण क्या काम हो रहा है या क्या इवेंट्स हो रहे हैं, वो देखने के लिए आपको सुविधा मिलती है। ये काम में आजकल सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स ने ये जो बाह्याकाश का तंत्रज्ञान का जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी बोलते हैं, ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बहुत सारे कामों पे मॉनिटरिंग के हो या प्लानिंग के लिए हो, ये सभी काम में इस्तेमाल होता है। इसके ये सब काम उपग्रह का निर्माण और ये जो रॉकेट जो है, ये रॉकेट का सब निर्माण आप सबको सुन के खुशी होगी कि ज़्यादातर स्वावलंबी होके हम हमारा देश में ही तैयार करते हैं और आज हमारा क्षमता इतना बड़ा हुआ है कि हमारे उपग्रहों के अलावा करीब करीब चौंतीस देशों का दो दो सौ सत्तर उपग्रहों को हमने अभी तक छोड़ा है, जिसमें जिसमें पिछले साल एक ही उप एक ही रॉकेट में से जब हमने 104 उपग्रह छोड़ा था, पूरा दुनिया चौंक के और भारत की तरफ देखा, यहाँ पे क्या हो रहा है, कैसे ये आगे बढ़ रहे हैं। इसके अलावा पिछले साल एक और अनोखा उदाहरण हुआ है। अपने आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमारे बाह्याकाश तंत्रज्ञान का ये जो क्षमता है, इसको इस्तेमाल करके साउथ एशिया कंट्रीज, हमारे देश के अलावा अपने आसपास में देश के लोग जो है उनको भी ये जो बाह्याकाश तंत्रज्ञान का फ़ायदा हो, इसके लिए उन्होंने सार्क समिट में एक बार अनाउंस किया था कि हमने एक उपग्रह छोड़ के उसके ज़रिए आप लोगों को कम्युनिकेशन ट्रांसपोंडर का फ्रीली दे देंगे, आपका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उस दिन जब ये उपग्रह छोड़ा था, हिंदुस्तान के अलावा नाइबरिंग कंट्रीज़ के अध्यक्ष और प्रधानमंत्री लोग भी इकट्ठे हुए थे प्रधानमंत्री के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में। उस समय अफगान अफगानिस्तान का अध्यक्ष ने जो कहा वो सुन के आप सबको का, काफ़ी हर्षित होंगे, क्योंकि अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट ने ये कहा कि हम बहुत सारे लोगों को आश्वासन देते हुए देखे हैं, मगर ये बिल्कुल पहला अवकाश है, पहला उदाहरण है जिसमें कोई भी एक ऐसे आश्वासन काफ़ी त्वरित गति से सादर किया है या सफल तरीके से किया है, ये उदाहरण है। जिससे एक और चीज़ आगे आती है, आप सब जानते हैं हमारा बहुत पुराना सिविलाइजेशन है जिसमें हम सब ये मानते हैं कि हमारा जो कैपेबिलिटी है, हमारा जो ज्ञान है, ये ज्ञान का इस्तेमाल काफ़ी हमारे उपयोग के लिए नहीं, हमारे समाज के, हमारे आसपास के लोगों के लिए और हमारे आसपास के देशों के लिए भी होना चाहिए। जब हिंदुस्तान ने ऐसा बाह्य आकाश तंत्रज्ञान का एक उपग्रह के ज़रिए अपने नाइबरिंग कंट्रीज़ को ये सुविधाएँ प्रावधान किया, ये पूरी दुनिया में एक पहला निदर्शन है ऐसा किया हुआ काम। उसके अलावा आप लोगों ये भी जानते हैं कि हम जब चंद्रयान वन का काम किया, दुनिया में मानव ने चंद्रमा पे अपना पाँव भी दर, उसके धरती पे पाँव रखा है और बहुत सारे देशों ने अलग-अलग उपकरण चंद्रमा के ऊपर भेजा है। फिर भी आपका, आपके देश का चंद्रयान वन का श्रेय या कीर्ति क्या है, एक, एक कीर्ति पाया है कि दुनिया में बिल्कुल पहली बार चंद्रमा में पानी का, पानी का कण बनने का प्रक्रिया क्या है और चंद्रमा में पानी मिलता है, इसका जो शोध किया है चंद्र, चंद्रयान वन। इसी तरफ, इसी तरफ जब मंगलवान, मंगलयान वन का सफल भ्रमण मंगल क्षेत्र में, मंगल का कक्ष में स्थापित हुआ, उस समय भी पूरा दुनिया चौंक के हिंदुस्तान की तरफ देखा, ये क्या हो रहा है हिंदुस्तान में, ये लोग कैसे अपने जो रिसोर्सेस, कम रिसोर्सेस है, इससे भी पूरे दुनिया में पहली बार कोई भी एक कंट्री अपने पहला प्रथम प्रयत्न में मंगल का कक्ष में एक उपग्रह को स्थापित कर पाए। इसमें जो अपने विज्ञानी और तंत्रज्ञानियों का जो काम है वो रियली प्रशंसनीय है और आप सबको ये जानते हुए बहुत खुशी होगी, जिस मंगल ग्रह के ये जो उपग्रह थे, पहले हम सोच रहे थे केवल छः महीने तक काम करेगा, मगर अभी चार साल हो गया और अभी काफ़ी साल ये काम करने वाले हैं। ये मंगल ग्रह का जो उपग्रह है उसका कठिनाई अगर आप समझना चाहते हैं, ये उपग्रह जब हम 5 नवंबर 2013 को छोड़ा था, उसका काम था करीब करीब 10 महीना बाह्याकाश में चले और करीब करीब 60 किलोमीटर तक प्रयाण करने के बाद आप बाह्याकाश में एक 50 किलोमीटर का क्यूब इमेजिन किए कीजिए और 24 सितंबर 2014 को 14 को सुबह साढ़े सात बजे वो सेकंड पे अगर ये उपग्रह वो क्यूब के अंदर नहीं होता तो हमको सफलता नहीं मिलती और ऐसे दिक्कतें आ सकती थी। सूर्य का किरण ये उपग्रह में पड़ता है, वो भी उसको दिशा को बदल बदल सकता था, मगर ये सब कठिनाइयों को पार करते हुए हम हमारे वैज्ञानिकों ने, तंत्रज्ञानियों ने ये सफल काम किया। उसके अलावा पिछले साल, पिछले दो साल से पहले एक ऐसा उपग्रह छोड़ा था हमने जिसमें एस्ट्रोसाट कहते हैं उसको, हमारे देश में ही तैयार हुए वैज्ञानिक इंस्टीट्यूशंस में Indian Institute of Astrophysics, Tata Institute of Fundamental Research, Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics, एक जगह पे तैयार हुआ एक दूरबीन जो बोलते हैं, आप रात को देखते हैं, चंद्रमा देखते हैं, तारों को देख सकते हैं, मगर पृथ्वी से अगर आप देखते हैं तो एटमॉस्फेयर के थ्रू देखना पड़ता है और कभी-कभी एटमॉस्फेयर ख़राब होने के वजह से आप देख नहीं सकते। मगर इस उपग्रह में आपको ये जानकर खुशी होगी, पूरा दुनिया में अति सूक्ष्म टेलीस्कोप फार अल्ट्रावायलेट में करीब करीब तीन गुना बेहतर एक टेलीस्कोप अगर आज काम कर रहा है, ये आपके हिंदुस्तान में निर्मित हुए एक उपकरण है। इसी तरफ अभी पिछले कुछ महीनों में आपने देखा होगा, हमने छठा सिक्स्थ सक्सेसफुल क्रायोजेनिक इंजन का प्रक्षेपण किया अपना G S L V mark two और उसके अलावा G S L V mark three में भी किया। आज हमारे पास करीब करीब 49 उपग्रहों के ज़रिए कम्युनिकेशन क्षेत्र में, रिमोट सेंसिंग क्षेत्र में, नाविक या जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी के लिए ये सभी क्षेत्र में हिंदुस्तान काफ़ी आगे है और ये एक क्षेत्र है जिसमें पूरा दुनिया हिंदुस्तान की तरफ देखता है। अगर हम एक क्षेत्र में ऐसे आगे जा सकते हैं, आप लोग चाहे तो आने वाले दिनों में आप लोग ये ठान सकते हैं कि हिंदुस्तान पूरा हर क्षेत्र में, हर दिशा में आगे जाएगा और आगे आते हुए पूरा दुनिया दुनिया में ये दिखा सकता है कि हिंदुस्तान अग्रगणी हो सकता है, हिंदुस्तान विश्वगुरु बन सकता है। इसमें मैं दो चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। आप लोग काफ़ी लोग जानते हैं, आज हमको ये कहा जाता है हम करीब करीब दुनिया में सिक्स्थ एडवांस्ड और इकोनॉमिकली स्ट्रांग कंट्री है, छठा स्थान है हम हमको इकोनॉमिक क्षेत्र में। आने वाले कुछ वर्षों में हम तीसरे स्थान प्राप्त करने वाले हैं। उसका मतलब है हम हिंदुस्तान में काफ़ी तरक तरक्की कर रहे हैं, मगर ये तरक्की करते हुए आने वाले दिनों में और भी आगे जाने का ज़रूरत है। और आगे जाने के लिए कौन को किसको काम करना चाहिए? आज के युवा पीढ़ी को काम करना चाहिए, आप लोगों को काम करना चाहिए। हम लोगों ने काफ़ी मेहनत करके एक क्षेत्र में यहाँ तक पहुँचाया, मगर आप लोग ये सोच सकते हैं हम पूरा हिंदुस्तान को आगे ले जाएंगे, बिल्कुल कोई नहीं रोक सकता। और आप सब अगर ये अगर सोचेंगे, आप अपना खुद का कैपेबिलिटी, आज अगर कोई हिंदुस्तान को रिकग्नाइज करता है खाली एक चीज़ के लिए रिकॉग्नाइज कर सकता है कि आपके पास जो क्षमता है कर दिखाने का, इसके लिए आपको मान सकते हैं। खाली हम बातें करेंगे तो कोई हमको मानेगा नहीं, तो इसलिए आपको ये करके दिखाना है। हम, हमारे जो सिविलाइजेशन है हज़ारों साल तक पूरा दुनिया को ये दिखाया कि यहाँ पे आध्यात्म आगे रहता है और पूरा दुनिया में जो लाइफ है ये एक इंटीग्रेटेड फॉर्म पे देखने का है। पूरा वसु, पूरा पृथ्वी एक है, वसुधैव कुटुंबकम जो कहते हैं, ये हर एक क्षेत्र में हम अगर आ जा, आना जा, आगे जाना चाहते हैं तो उसके लिए मैं अखिल भारत विद्या पर, विद्यार्थी परिषद को यहाँ पे आप सब लोगों को इकट्ठा करके एक मंथन के लिए जो बुलाया है उसके लिए मैं उनको बहुत अभिनंदन करता हूँ और आप सब लोगों को मेरा हार्दिक शुभाशय है। और मैं आप सब लोगों को एक या, एक चीज़ याद दिलाना चाहता हूँ, हमारे देश में काफ़ी लोगों को आपके जैसा सुविधा नहीं मिलती है, बहुत सारे लोगों को बहुत कठिनाइयों के साथ अपना जीवन व्यतीत करना पड़ता है, मगर आप सब लोग ये मान के चले कि मैं मेरा खुद का नॉलेज बढ़ाऊंगा, मैं खुद मेरा खुद का स्किल बढ़ाऊंगा, उसके ज़रिए मैं भारत देश के लिए काम करूंगा, इसके लिए पूरा विश्व में भारत देश को आगे ले आऊंगा। ये अगर मान के आप चलेंगे, आप सबको मेरा सब हार्दिक शुभाशय। Thank you.
धन्यवाद माननीय किरण कुमार जी। आपका उद्बोधन जो इसरो की गौरव गाथा, भारत की गौरव गाथा है, और मैं समझता हूँ और समाज भी समझता है कि आज अगर किसी पे विश्वास करने लायक जो कोई संस्था या जो रिसर्चेज हो रहे हैं तो ये फिजिकल साइंस में, अप्लाइड साइंस में इसरो हमारे सामने एक उत्तम उदाहरण है। और हमारे लिए गौरव की बात यह है कि आप जैसे वैज्ञानिक जो ज्ञान, विज्ञान और समाज को जोड़ने की बात करते हैं और पूरी, पूरा।